एक शांत जंगल में लोमड़ी और स्कंक शांति से रहते थे, हालांकि उन्होंने कभी एक दूसरे से बात नहीं की थी। एक दिन धूप भरी दोपहर में जब लोमड़ी टहल रही थी, उसे अचानक एक तीखी और अजीब गंध महसूस हुई। उसने अपनी नाक सिकोड़ते हुए चारों ओर देखा और स्कंक को पास चलते हुए पाया। यह गंध जरूर तुमसे आ रही है, लोमड़ी ने नाराज होकर कहा। स्कंक ने यह सुनकर दुखी और शर्मिंदा महसूस किया। यह गंध मेरी नहीं है, उसने तेजी से जवाब दिया, लेकिन लोमड़ी पहले ही वहां से चली गई थी। अगले दिन जब स्कंक खाने की तलाश में था, उसने हवा में एक अजीब गंध महसूस की। गंध का पीछा करते हुए वह एक जगह पहुंचा जहां लोमड़ी सड़े हुए बेरों के पास खड़ी थी। ये देखकर कि गंध उन खराब फलों से आ रही थी और उससे नहीं, स्कंक ने गलतफहमी को साफ करने का फैसला किया। वह लोमड़ी के पास गया और शांत स्वर में बोला, मुझे लगता है हम दोनों ने गलती की। वह गंध ना मुझसे आ रही थी और ना ही तुमसे, वह तो बैरों से आ रही थी। लोमड़ी रुक गई और फिर लज्जित होकर मुस्कुराई। मुझे माफ कर दो स्कंक, मैंने तुम्हारा जल्दी ही गलत आकलन कर लिया था। क्या हम फिर से शुरू कर सकते हैं? स्कंक ने सिर हिलाते हुए कहा। दोस्त, दोस्त, लोमड़ी ने सहमति जताई। उस दिन के बाद से वे अक्सर जंगल में एक साथ घूमते, अपनी पुरानी गलतफहमी पर हंसते और एक दूसरे की संगति का आनंद लेते। उनका बंधन पहले से कहीं ज्यादा मजबूत हो गया था।